असलाम लेकुम नाजरीन मैं गाजिया शबनम आप सभी के स्थेक्पाल करती हूँ आपकी अपने नीज मोमेंट में तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की तरफ पर उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करती हूँ प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और पॉवर्वर्ड यूट्यूब चैनल नीज मोमेंट पर मोर डीटेल्स और एडवर्टीजमेंट कॉंटक्ट एडिटर 9563-830285 चलिए नजर डालते हैं आज की सुर्खेयों पर दुर्गापूर में हुई शरमसार करने वाली घटना लाशों को जलाने के लिए 10-15,000 मांगे जाने का आरोव धनबात फिर से हुआ खून में लत्पत ऐसा लगता है इंसानियत अब नहीं रही बड़ी-बड़ी कमपनियां सिर्फ पैसों के लिए काम कर रही है वो सिर्फ पैसों और ताकत के भूके है वो जलते हुए घाट में लाशों को भी नहीं बख्ष रहे है ऐसा वाक्या थाना कोकियान के मा तहत दुर्गपूर के बीरभानपूर के चमचान घाट में पेश आया दुम बोल चेजारा थापावे आर की वोजपत में बोल्ड़ कोन रहत्ता का लागवे नामना पर बना हात्य पाया पुड़ेची लाग़ तो अनेक रिकोस्ट करार पर उनना कुन पास्ताई दिछेनना एवं पुन चोले गाले नार की अनेक खन दानी जाकते होई छे तार परे लाज़्टे वनेक अगुति मिनुसी कोरे एदी गोदी अपना अनेक जयेगाए फुन टोन करार परे वादी चान चल तो भुरे अमार मामत भाई अधीप मेट्य रियोंसिर भासिंडा गवतो काल होभीडे मारा जाया एर परे आमर रहसारात शाड़ाया गवड शमाए दुर्गापुरे जिरुभान पूर सहसाने पौँचे होई एर पर आमादे गतरी ती लाइने कुपन सभी कर गाटा होई किन्तु तार परे डोम्रा बले एई बोडी नामाते गाले एबों गाडी थेके नामिये नीजावे चुल्ली अमरा रिक्वेस्ट करी पनरोत करी चे इत अकाटा कमान भोग आमरा दिके राजी आछी किन्तु तास अत्ते ओर राजी होई ना एर पर आमरा पोशाशने दारस्त होई पोशाशने कोकबेन थनार आधिकारी असेमबागो आशें दोम देर के बोजान घौमकान किन्तु पनो अरे या कि घौत ना सुरु आव आज़ा खिशने ताका ना दिले नामा भोवनाशने कोफा होई तह बोलार परे दॉत दॉत दाम करार परे चारा जाट्ता काई राफा होई एर परे दौटे पंचाए अईजा कोट्ते तिम्ते पनरोते के शाड़े चाट्ता बेजे जाए मने शेही समाय चुली रेक्ता एक दूटी चुली चोल चे तरमाले एक टी चुली खाली पोड़े थाके पिछोने आरो कोभीड बड़ी पोड़े रोहे चे और द्वद्दाम कोरे जाए लास्टे चाराजट्टा के राजी हाँ अमरा चाराजट्टा के दी उधर के तार परे शाड़े चाट्टा स्वमाय जोदी एरकुम घटना की चुली खोटे थागे खुबी अमानुमीक ब्यापार एगदोमी बांचनियों आमी अल्रेडी तो अजुन्तो पुत्ते बोले ची जोदी एरकुम घटना घोटे थाके जे गोटिये चे तार दिवित्तो दिश्टांत में लोग शास्की ब्याबस्ता कड़ा आपे एगं आमी सबाई के बोले ची क्लोज नोजोर डाख्ते एरकुम घटना जाते नाग होजे सब्सक्राइब कर दिश्टां दादागिरी चोचे एक ताम मने रितिमतान जारा बारिलोत पादेर के होनुकी यह ताकाना होच्छे एर्मो तेया बड़ चक्रों काच्कोच्छे ना आमी तदनतो कोड़े देखते बोलेची ज्या चक्रण जा चक्राच्छे समास्ते चक्रो समय अनुषर यह रितिम चक्रों कोष्छा पादेना हो ताम मने रात्री भार चे ततो तादेर रात्री तदेर अधर अमादे तोरु सभाग तो मिशनरे द्रिष्टी आकर शुट कुर छे लिए तरोने जारा एक ता ठीक जे अनेक मृतेर संखा औरे बेडे गया चे शब्द सब्धाओ बेशी जाचे शब्दाओ बेशी कोष्टे होच्छे तो तार्माने एही नवाए इसोज्यों के बेशी अर्थ चाओ एटार आमरा प्रतिकार निश्च्च्वी कुर्गो आमरा ग्रिष्टी आकर्शुन कुरेची कोमिशन अगे ए रोकम भाभे आमरा एक ख़व मुद्धेयों भुखुटाका भड़ा चाओ होच्छे प्राय साथा जड़ता गरोपोर भड़ा नुआ होच्छे विव्यापरे आमगा ट्रांस्पोर्ट सोची के द्रिष्टी आकर्शुन कुरेचलाम कालके तीनी आज गे कोथा दिये चेन जे आर्टी एर मान्था में ए चेकिंग शुरू होए छे ठीक एकी भावे आमादे रेखाने बिभिन्नो रखों टेस्टिंगे चुन जहेतु जोथा जोथेस्टो पुरिक्खा परार शुजोग मानुस जोथोटा चाहिछे चाहिदा तुलोनाए अपकोर जापतो होच्छे शे जोने प्राइबेट तार परे वनेग दिन अपक्खा कोरे बायो फेना ड्रिंक हल्दी एंड स्टे हल्दी एंड फोर ट्रेड इंक्वाईरी प्लीस कॉंटाक्ट आवर ट्रोल फ्री नंबर 18002587060 रियासती पुलीस में रद्दो बदल साथ IPS तबादला रियासत में नई हुकूमत के क्याम के बाद महिकमा पुलीस को एक बार फिर तबदिल कर दिया गया है ये तीसरा मौका है जब IPS अफसरान को तबदिल किया गया है दिविंदर परकाच सिंग को अडिशनल कमिशनर पु तर्दिद अफराद ने ईद के मौके पर नेख खाहिशात का इज़ार किया इन्होंने कोवीड गाइड लाइनों को बरकरार रखने के लिए कहा वो आसंसुल मिन्सिपल कार्पोरेशन के अड्मिनिस्टेटर बोट के मेंबर अभिजीद घटक है आसंसुल मिन्सिपल कार्पो फ्रूत का बुबार कहा बद दिते हैं लिफ्न।ो फीसलिम हो चाहे हिंदू हो चाही जीज इसरी होë सबी बिलके हम लोग यह खुशी का मौख्य पर सबी का साथ देते हुए इनको और अच्छा से बनाएं और खुशी से बनाएं लेकिन हम लोगों को यह भी सोचता है कि अभी COVID का जो महावारी चल रहा है इससे हम लोग को बचना है तो ज्यादा लोगों को एक जगा में जमायत क्ली होना चाहिए अपने आपने घर पे आप लोग बना सकते हैं काम अध्रिन के साथ बना सकते हैं लेकिन COVID-19 को मांते हुए सरकार के जितने भी हमारे बच्छे मांगाल के सरकार का जो नियम है उनको मांते हैं सभी को हम लोग इद मानाएंगे और खुशी से ये दिन गुजारेंगे आईए इमारेस तबस्म आरा की खैलात को सुनते हैं असलाम अलेखू तमाम जिरादने इसलाम को इद बहुत बहुत मुबारख हो तीस रोजे रखके हम लोगों को इद तोफे में मिलिए आप सबों को मेरी तरफ से इद बहुत बहुत मुबारख हो करोना COVID-19 की लडाएं में हम सब जिस तरह से लडाएं लड़ रहे हैं आगे भी इसी तरह से हमें लड़ना है हम तमाम लोगों से एक बात की गुजारिश करेंगे एपिल करेंगे कि निमाज पढ़ने जाने से पहले आप भर से वजू करके जाए जाने माज अपना ले कर जाए सनिटाइजर करके जाए निमाजपल के आने सब फिर घर पे आप सेलिंटाइजर करें, भीड भार से बचे लोगों से दूरी बनाए रखें, माक्स पेहन कर बहार निकलें, गौर्मिन का जो गाइड लाइन है उसको फोलो करें, आप लोगों से मेरी यही रिक्वेशन के जाने से कि भीड भार से बचे चेर्मेन आफ जमूरिया एंड टीमसी लीडर, इन्होंने ईद के मौके पर अपने दिल से लोगों को मुबारक बात दी और लोगों को मश्वरह दिया के वो कोविड नाइनटीन के गाइड लाइन्स को फॉलो करें, और अमन्वा शान्ती बरकरार रखें सुथ के रोज, नर्सों के आलमी दिन के मौके पर, E.C.L. अस्पताल के कॉन्फरेंस रूम में अस्पताल संतोरिया को इंडियन लेबर यूनियन की नर्सों की तरफ से इजाज से नमाजा गया प्रोग्राम के इफता सिस्टर फ्लोरेंस नाइट एंगल के पोट्रेट पर हार चड़ाने के बाद मुम्बत्तिया रोशन करके किया गया सीमो शीवानी भटाचारिया और इंचार्ज मिनाक्षी राय मौसुमी चकरवत्ती चंदना वर्धन शशूती चौधरी रंजना भटाचारिया रोना लाला डॉक्टर टीके डोकवा समेत ऑफिस सुपरिंटेंडड आनंत कावी समेत दीगर लोग मौजूद थे इनको सैनिटाइजर्स दिये गए और मिठाईया खिलाई गई इसके दौरान सिस्टर के साथ इंचार्ज मिनाक्षी राय ने बताया के फ्लोरेंस नैटैंगल के हमने जो हल्फ लिया है इसके मताबिक हम काम कर सकते हैं हमारा हदब है कि हम भील को कम करें और लोगों को सेहत मन बनाए इस मौके पर जैनाथ चौबे ने कहा कि हमारी नर्से बहाइसित डॉक्टर फ्रेंट लाइन वोकर्स क्रोना योदकाव जानती हैं कि वह भी क्रोना के दौरान खिदमात अंजाम देकर भी इंफेक्शन का शि है इसे बहुत सारी मुबारक बाद हम इनके होसला अफजाई के लिए आए हैं यहां हेट क्वाटर के सिक्रेटरी मिथन जे सिंग ने कहा कि मैं इनकी खिदमात के लिए इन्हें सलाम पेश करता हूं इस कोविड लहर में इनकी लगन बेमिसाल है इस मौके पर भामास के रिय सिक्रेटरी देया चंद नोनिया महिंदर गुपता और दीगर लोग मौजूद थे कोई परवाहना करते हुए अपने प्रानों को आगे रखकर खथेली पर ले करके यह लोग आप दिन सेवा कर रहे हैं ऐसे मैं आउसकता इस बात की थी कि भारवी में जो सही नेड़े लिया कि 12 मैं 2021 को नर्सिस दे के दिये हमें इन सभी का प्रोना जुद्धा फ्रंट लाइन के हैं उनका सम्मान करना है उसी के तहत बीमेस के प्रतिभी के रूप में हम सभी मिल करके अपने सब पोडिया इसल मुक्ताले पर जो कोवीट के पे yen कि में अपना समय दे रहे हैं सेवा दे रहे हैं हमारे सब्ध नहीं है दिन सब्धों के सिमाओ में बान करके हमुंका अविनन्दन करें बंदन करें और उनका जो है हम नमन पर इस साथिते जो कुछ मेरे पास है उनको बधाई ओन करते हूए Nане करते हैं और उनके साथ पूरा भ्यारती मज़ों संग परिवार खड़ा है यहां स्वासन देने के लिए आए हैं कि आप इसी तरह से अपना सेवाकारी करते रहेंगे इनी चंद सद्दों के साथ मैं अपनी बारी को यहां बिराम देता है मिर्चुन्जा जी आप अपने अनु सब्सक्राइब देना चाहेंगे अमरा तो अन्नों वचोर आरो सुन्दर कोरे कोटने पाड़ी वचो पाल आमना कोवीड कोवीड के जोर्न आमादे मैक्सिमाम सिस्टा दिवकी देहाचे तारा अपलान तो कोडिश्रों कोड़े तारा साड़ा खोन डिवकी कोच्छे सफलता की शुरुवात स्रिफ मोशन के साथ मोशन ओपन स्कॉलर्शिप टेस्ट ओर क्लास 7th to 12th student गेट अप्टू 50% स्कॉलर्शिप फोर सेशन 2021-22 अट दुर्गापूर और पर मोर डीटेल्स प्लीज कॉन्टाक्ट 9 4 3 4 8 2 2 कुरोना से मुतासिरा रिटायड दिनेश चंद्र भूमक ने बुद के रोज अस्पताल में गले में पंदा लगाकर खुदकुशी कर ली सुमवार को इसमें मौहकमा कॉरोना में दाखिल कराया गया था वो दुर्गापूर स्टिल सिटी के बी जोन एडिशन का रेहाईशी था दुर्गापूर मिनसिपल कार्पोरेशन के दस नमबर वाट के लोकल कॉंसिलर राज्योगोश ने बताये के इसने शायद दहशत गर्दी की वज़ा से खुदकुशी की है वाके के सिलसले में दुर्गापूर के डिप्टी मैजिस्ट्रेट मौके पर पहुँच गए बाराबनी से मनोशर्मा के मताबिक विनूरा वेस्ट ब्लॉक खुली पटकान के करीब कोईले के जखीरे में अचानक आग भड़क उठी गुजिष्टा रात से ही इंतिसामया के हुकाम ने इसे ग्यारा बजे के लगभग काबू कर लिया है विनूरा कोलवरी एजेंट अनिल सेना ने गुत्तगू करते हुए इन्होंने बताया के आग कैसे लगी कोईले की फरोक में कुछ अर्से से कमी वाक्या हुई है और हमारे पास जखीरा अंदोज हो चुका है यही वज़ा है कि हम कल से ही आग को पानी से कम करने की कोशिश कर रहे हैं रहता है इसलिए हम लोग रेगुलर पानी भी डालते रहते हैं तो कोई खाई खती हुआ है कुछ चती नहीं हुआ और हम तो एक तरह से यहां के जबाद वर्कर को मतलब हम ठैंक्स बोलते हैं कि जिसके चलते जो है ना रूप नरायनपूर आईटी आई कोविट सर्विस सेंटर का इफ्तिता एमेले बेदन उपध्याई ने किया सलानपूर में मोहिकमा ब्लॉक हेल्थ के इंतिजाम और एमेले बेदन उपध्याय के एकदाम के तहट रुपना रायनपूर आईटी आई सेंटर में 21 बेड़ पर मुश्तमिल एक कोवीट सर्विस सेंटर कायम किया गया है कोवीट सर्विस सेंटर का इफ्तता भूत के रोज 12 बनी के एमेले बेदन उपध्याय के साथ सा सलानपूर ब्लॉक के बीडियो आदिती बासू सलानपूर पंचाय समेती के सदर पालगूनी करमाकर घसी शरीक सदर बीवित मिश्रा जिला कॉंसिल के कारकन महमद अर्मान और व्लॉक सिर्णमुल कॉंगरेस के जनरल सिक्रेट रीभोला सिंग मौजूद थे कि अमरा वह तो प्वाइट निन आगे अमरा पीडियो मेड़ा मुछिला नाम रस्वाई शिला तो वह खाना आम राला चुना कुड़े चिला में आमी पार्टी तरुक्ते के अर्मानदा बोला के दाख चिलां जेता ज्यात्या मादेरे खाने आमी पुरी शिलां दॉस अलाके में वाकिया पंडिट तलाब में कमल के फूल को तोड़ने के लिए राम बागान इलाके का रहाईशी 45 साला सब्जी फरोश लक्षमन शर्मा तलाब में डूबने से हलाक हो गया मुकामी लोगों का कहना है कि पेशे के लिहास से सब्जीयों का बेचने वाला लक्षम पंड़न शर्मा के एहल खाना और पलोसियों को खबर दी गई जब मुकामी लोगों ने इसे डूपते देखा बाद अज़ा पुलीस इंतिसामिया की मदद से लाश को बाहर निकाला गया थाना रानी गंज के पंजाबी मोड पंडी की पुलीस आकर लाश को अपनी आसनसुल डिस्ट्रिक अस्पताल भेज दिया गया पुरूलिया में जिला के थाना जहालडा के मातरी खामिर जोन में पुलीस शराब के खलाफ महम चला रही है शराब बनाने के लिए भारी मिकदार में खाम माल बराम्त किया है मालमात के मताबिक बुद की सुबा खुफिय जराइ से मौसूला इतलाइत की बन्याद पर जहालडा पुलीस इस्टेशन ने लोस्कोडी के इलाके में शराब नोशी के खलाफ महम चलाई ताहम पुलीस की आमद की इतला मिलते ही वहां मौजूद गैर कानुनी शराब के कार लफ्तार नहीं किया है पुलीस के मताबिक ये महम मुश्तकिल तोर पर चलाई जाएगी जमूरिय इंडस्ट्रियल एरिया के इलाके आकरा में बनाए गए गगन फेरोटिक स्टील प्लांट के सामने मुकामी हर्मा डांगा अदिवासी पाला के लोगों ने फैक्ट्री गरम राक और कच्ड़ा फैक देती है इन्होंने कहा के फैक्ट्री को यहां और वहां राक पेकने की वज़ा से लोग मुश्किलात में पढ़ जाते हैं अभी कुछ दिन पहले ही लखी नरायन हांजडा के गाउं हर्मा डांगा के पैर फिसलने की वज़ा से इस राक में गि पहतर नहीं हुई है इनकी इंतिजामिया से मुतालबा किया गया था के फैक्ट्री मैनेजमेंट अपने फिट होने तक इनके अखराजात बरदाश्ट करेगी और जब वो फिट हो जाएंगे तो अपने मिलाजमत का बंदोबस्त करेगी इसलिए धरना दिया गया है हम लोग आसन सुल्मे रियासत के महिकमा Law and Public Works Welfare की जिमेदारी हासिल करने के बाद मुलाय हलका के इजास का अमल रात तक जारी रहा इसी सिल्सले में कल रात पांडेश्वर से तालुक रखने वाले तिनमूल के नौ मुंतखब एमेले नरिंदर नाथ चकरवत्ती आसन सुल आये और मुलाय घटक के घर जाकर इनका एहतराम किया मुलाय घटक ने भी इनका एजास दिया चकरवत्ती बहार आये वो अकलियती सील के जिला सदर सेद मुहमद अफ्रोज के दफ्तर भी गए जहां सेद अफ्रोज ने नारिंदा को गुल्दस्ते से नवाजा और इस वाक्ये पर मिठाई भी तक्सीम की गई नरिंद चकरवत्ती ने सेद मुहमद अफ्रोज को भी इजास से नवाजा इन्होंने कहा के इस बार अकलियती सील से वावस्ता लोगों ने बहुत तावन किया मैं इनका शुक्र गुजार हूँ सेद अफ्रोज ने जो टीम बनाई है वो बहुत मुतहरिक है इन्होंने पांडेश्वर में इंतखावी महम में शिरकत के लिए सेद अफ्रोज का शुक्रिया अदा किया इस मौके पर वसीम राजा, सेद राशीद मुकेश ज्जा, चन्द, मधुदास, दानिश, उमा, मिनू, रियास, राजू वगेरा मौजूद थे सिलपांचल में कुरोना बहरान में लोगों की मदद के लिए मुक्तली सतय के लोग आगे आ रहे हैं आसन सुल के एक समाजी कारकन, सताजिर, अधियन गुपता ने कुरोना से मतासरा लोगों को मुफ्त खाना प्राहम करने का एलान किया है यह जुमराज से शुरू होगा, इन्होंने बताया के एहद गराम में कुरोना मतासरा अफरात को इनके सेकंड वाइफ की जानिब से मुफ्त खाना पेश किया जाएगा इनकी कोशिश होगी के कोई भूका ना हो, जिसको खाने की जरूरत हो वो इन नंबरों पर कॉल कर सकते हैं 7000-175-2719, 825-001-7873, 985-163-5322 धनबाद में बुद के रोज, धनबाद का वासी, एक बार फिर खून में लटपद, नीले रण के पलसर मोटर साइकल पर आये ना मालूम मुझरिमोंने दर्म्यानी सळक पर मदर हलीमा स्कूल के एक ताजीर और ऑपरेटर के सर में गोली मार दी जिसकी वज़ा से वो मौके पर ही दम तोड़ गया जबके मुल्जम इंतहाई आराम से मौके से फरार हो गया फिलहाल वाके की इतला पर बैंक मोल पुलिस इस्टेशन और भूली ओपी पुलिस मौके पर पहुँच गई और मामले की छान बीन में मसरूफ है इसके साथ ही इत की तयारिया भी हो रही है इस वाके की वज़ा से इस वाके की सिलसले में बताया जा रहा है कि नए बजार के रहाईशी जमीन के ताजिर बुद के सैपहर तीन बज़े के करीब अच्रफल हसन उर्फलाला खान अपनी मो मोटर साइकल से आने वाले मुझरिमों ने इनके सर पर पिस्तॉल से गोली मार दी गोली लगते ही लाला खान मोटर साइकल समेट सड़क पर गिर पड़ा जब तर लोग कुछ समझ सकते थे मुझरिम बहुत तेजी से मौके से परार हो गया मौके पर जमा लोगों ने लाला को फौरी तौर पर सिंट्रल अस्पताल पहुंचाया जहां डॉक्ट्रों ने इसे मुद्धा करार दे दिया कहा जाता है कि मुझरिम इस जुरुम का इतकाब करने के बाद धनबाद गया रेलवे लाइन के तरफ भागा पुलीस ने रेलवे लाइन से सिया और नीले रंग के पलसर मोटर साइकल भी बराम की इसके साथ ही पुलीस को इस जगह से एक सिया CT 100 मोटर साइकल भी मिली पुलीस को इस बात का अंदेशा है कि मुझरिम इस मोटर साइकल से वाक्य को अंजाम देने आये हैं और इस वाक्य को अंजाम देने के बाद वो दोनों मोटर साइकल को रेलवे लाइन की करीब छोड़ कर परार हो गये फिलहाल पुलीस मामले को संजीद्गी से ले रही है और तहकीकात कर रही है जमूरिय पुलीस इस्टेशन के मातहद बारुल गाउं की रिहायशी मलती गोराई बूत की सैपहर को खेट से घर वापस आ रही थी के बिजली की गरजव चमक से वो औरत बेहोश हो गई मुकामी अफराद इसे आसनसुल डिस्टिक अस्पताल ले आए जहां डॉक्टरों ने इसे मुर्दा करार दे दिया इस वाके के हवाले से इलाके में शोग की फिजा पैदा हो गई है और आखिर में हमारा SMS of the moment Human behavior flows from three main sources, desire, emotion and knowledge इंसानी सुलूक तीन अहम जराय से निकलता है, खाहिश, जज़वात और इल्म तो इसी के साथ मैं आपसे जादत चाहूंगी पर उससे पहले प्लीज, लाइक, शियर and सब्सक्राइब